हेलो फ्रेंड्स, Ayurved Saras Jeevan में आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपका दोस्त सरस।
सरस।
फ्रेंड्स, इससे पहले की वीडियो में हमने गिलोय के बारे में विशेष जानकारी दी थी, जिसमें गिलोय से होने वाले फ़ायदे और उनके गुणों के बारे में हम लोगों ने चर्चा की थी। तो आज भी गिलोय के ही ऊपर वीडियो होने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स गिलोय से लाभ जो होते हैं वो काफ़ी मात्रा में होते हैं और उनसे जो हमें लाभ होते हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा हैं, इसलिए एक ही वीडियो में सभी को कवर करना मुमकिन नहीं है। तो इसलिए यह गिलोय के फ़ायदे के बारे में part 2 है फ्रेंड्स। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। फ्रेंड्स, डायबिटीज़ की बीमारी में गिलोय विशेष रूप से उपयोगी बताया गया है। अगर किसी को डायबिटीज़ है तो गिलोय, खसखस, पठानी, लोद्र, अंजन, लाल चंदन, नागरमोथा, आंवला, हरड़ लें। इसके साथ ही परवल की पत्ती और नीम की छाल तथा पद काष्ठ लें। इन सभी द्रव्यों को बराबर बराबर मात्रा में लेकर कूटकर पीसकर छान लें और इस चूर्ण को 10 ग्राम की मात्रा में लेकर मधु के साथ मिलाकर दिन में 3 बार सेवन करें और इससे डायबिटीज़ में आपको काफ़ी लाभ पहुंचेगा। फ्रेंड्स, करते हैं अगले नुस्खे के बारे में। गिलोय के 10 से 20 मिलीलीटर रस में 2 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 से 3 बार पीने से भी डायबिटीज़ में काफ़ी फायदा पहुंचता है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं अगले नुस्खे के बारे में। 1 ग्राम गिलोय सत में 3 ग्राम शहद को मिलाकर सुबह शाम सेवन करने से डायबिटीज़ में काफ़ी लाभ पहुंचता है। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं अगले नुस्खे के बारे में। 10 मिलीलीटर गिलोय के रस को पानी से डायबिटीज़, वात विकार के कारण होने वाले बुखार तथा टाइफाइड में आपको काफ़ी लाभ पहुंचता है। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं अगले रोग के बारे में जिसमें गिलोय का सेवन करने से हमें लाभ पहुंचता है। फ्रेंड्स, अगर मूत्र रोग है, रुक रुक कर पेशाब आता है तो फ्रेंड्स उसमें गिलोय को काफ़ी गुणकारी बताया गया है। गुडूची के 10 से 20 मिलीलीटर रस में 2 ग्राम पाषाण भेद चूर्ण और 1 चम्मच शहद मिला लें। इसे दिन में 3-4 बार सेवन करने से रुक रुक कर पेशाब आने की बीमारी में काफ़ी हमको लाभ मिलता है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं अगले रोग के बारे में। अगर फ्रेंड्स गठिया है और गठिए में आप गिलोय का सेवन करना चाहते हैं तो फ्रेंड निश्चित रूप से आपको लाभ होने वाला है। गिलोय के 5 से 10 मिलीलीटर रस में 3 से 6 ग्राम चूर्ण या 10 से 20 ग्राम पेस्ट या फिर 20 से 30 मिली गाढ़ा रोज कुछ समय तक सेवन करने से गठिया में अत्यधिक लाभ होते हैं।
फ्रेंड्स, सोंठ के साथ सेवन करने से जोड़ों का दर्द मिट जाता है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं अगले रोग के बारे में, गिलोय के फायदे। और फाइलेरिया यानी कि हाथी पाँव, जिसमें काफ़ी हाथ पाँव काफ़ी मोटा हो जाता है और उसमें पाँव में प्रॉब्लम होने लगती है, तो उसमें लाभ लेने के लिए 10 से 20 मिलीलीटर गिलोय के रस में 30 मिलीलीटर सरसों का तेल मिला लें। इसे रोज सुबह और शाम खाली पेट पीने से हाथी पाँव या फाइलेरिया रोग में काफ़ी लाभ हमको देखने को मिलता है। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं अगले रोग की। गिलोय से कुष्ठ रोग यानी कि कोढ़ की बीमारी जिसे लेप्रोसी भी कहते हैं, उसमें गिलोय काफ़ी फायदेमंद बताई गई है। 10 से 20 मिलीलीटर गिलोय के रस को दिन में 2-3 बार कुछ महीनों तक नियमित सेवन करने से कुष्ठ में लाभ पहुंचता है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं अगले रोग के बारे में यानी कि बुखार के बारे में। फ्रेंड्स, अगर आपको बुखार बार बार आता है या बुखार की समस्या है तो इससे रिलेटेड मैं आपको काफ़ी सारी इसके नुस्खे बताऊंगा, इन्हें आप ध्यान से सुनिएगा। फ्रेंड्स, 40 ग्राम गिलोय को अच्छी तरह मसलकर मिट्टी के बर्तन में रख लें। इसे 250 मिलीलीटर पानी मिलाकर रात भर ढककर रखें। इसे सुबह मसलकर छानकर प्रयोग करें। इसे 20 लीटर की मात्रा दिन में 3 बार पीने से पुराने से पुराना बुखार उतर जाया करता है, बुखार ठीक हो जाया करता है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं अगले नुस्खे में पहुंचने के लिए गिलोय का प्रयोग। 20 मिलीलीटर गिलोय के रस में 1 ग्राम पीपली तथा 1 चम्मच मधु मिला लें। इसे सुबह और शाम सेवन करने से पुराना बुखार, कफ, तिल्ली बढ़ना और खांसी, अरुचि आदि रोग ठीक हो जाया करते हैं। और फ्रेंड्स बात करते हैं अगले नुस्खे के बारे में। बेल, अरनी, गंभारी, शोनाक यानी कि सोना पाठा तथा पाठा की जड़ की छाल लें। इसके साथ ही गिलोय, आंवला, धनिया लें। इन सभी को बराबर बराबर मात्रा में लेकर इसका गाढ़ा बना ले। 20 से 30 मिलीलीटर काढ़े को दिन में 2 बार सेवन करने से वातज विकार के कारण होने वाला बुखार ठीक हो जाया करता है। फ्रेंड्स अब बात करते हैं अगले नुस्खे के बारे में। मुनक्खा, गिलोय, गंभारी, त्रायमाण तथा सारिवा से बने गाढ़ा 20 से 30 मिलीलीटर गुड़ मिला लें। गाढ़े में 20 से 30 मिलीलीटर गाढ़े में गुड़ मिला लें। इसे पीने अथवा बराबर मात्रा में गुड़ूची तथा शतावरी के रस 10 से शतावर का रस लेना है, 10 से 20 मिलीलीटर में गुड़ मिलाकर पीने से वात विकार के कारण होने वाला बुखार उतर जाया करता है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं अगले नुस्खे के बारे में। 20 से 30 मिलीलीटर गुड़ूची में गाढ़ा में 20 से 30 मिलीलीटर गुड़ूची के गाढ़े में पीपली चूर्ण मिला लें। इसके अलावा छोटी कटेरी सौंठ तथा गुड़ूची के काढ़ा 20 से 30 मिलीलीटर लें में पीपली चूर्ण मिलाकर पीने से वात और कफज विकार के कारण होने वाला बुखार, सांस में उखड़ने की परेशानी, सूखी खांसी एवं दर्द की परेशानी को ठीक करने में काफ़ी फायदेमंद है। सुबह के समय 20 से 40 मिलीलीटर गुड़ूची के चटनी में मिश्री मिलाकर पीने से पित्त विकार के कारण होने वाले बुखार में काफ़ी लाभ होता है। गुड़ूची सारीवा, रौद्र कमल तथा नील कमल अथवा गुड़ूची आंवला और परपट को समान मात्रा में मिलाकर गाढ़ा बनाएं। इस गाढ़े में चीनी मिलाकर पीने से पित्त विकार के कारण होने वाले बुखार में आपको काफ़ी लाभ होता है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं अगले नुस्खे के बारे में। बराबर मात्रा में गुड़ूची, नीम तथा आंवले से बने 20 से 25 मिलीलीटर गाढ़े में मधु मिलाकर पीने से बुखार की गंभीर स्थिति में भी काफ़ी लाभ पहुंचता है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं अगले नुस्खे के बारे में। 10 ग्राम गुड़ूची के चूर्ण को कपड़े से छान लें। इसमें 16-16 ग्राम गुड़, मधु तथा गाय का घी मिला लें। इसका लड्डू बनाकर पाचन क्षमता के अनुसार रोज खाएं। इससे पुराने से पुराना बुखार, गठिया, आंखों की समस्या आदि रोगों में काफ़ी फायदा पहुंचता है। इससे याददाश्त भी बहुत अच्छी होने लगती है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं अगले नुस्खे के बारे में। गिलोय के रस तथा पेस्ट से घी को पकाएं। इसका सेवन करने से पुराना बुखार भी ठीक हो जाया करता है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं अगले नुस्खे के बारे में। बराबर मात्रा में गिलोय तथा वृहद पंचमूल के 50 मिली गाढ़े में 1 ग्राम पीपली चूर्ण तथा 50 से 10 ग्राम मधु मिलाकर पिएं। इसके अलावा गुड़ूची गाढ़े को ठंडा करके इसमें 1/4 मधु मिलाकर पिएं। इसके अलावा आप 25 मिली लीटर गुड़ूची के रस में 500 मिलीग्राम पीपली चूर्ण तथा 5 से 6 ग्राम मधु मिलाकर पी सकते हैं। इससे पुराना बुखार, सूखी खांसी की परेशानी ठीक हो जाया करती है और फ्रेंड्स भूख भी बढ़ने लगती है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं अगले नुस्खे के बारे में। गुड़ूची गाढ़े में पीपली चूर्ण मिलाकर सेवन करने से बुखार की गंभीर स्थिति में लाभ होता है। बुखार के रोग को आहार के रूप में गुड़ूची के पत्ते की सब्जी और शाक बनाकर खाना चाहिए। इसका करने से आपको बुखार जैसी समस्या से, गंभीर से गंभीर बुखार की समस्या से आपको निजात मिलती है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं अगले नुस्खे के बारे में। पतंजलि की गिलोय और बनवटी का सेवन करने से भी फ्रेंड्स इसमें लाभ पहुंचता है। तो फ्रेंड्स अब हम वीडियो को इसको लंबी हो जाएगी, इसलिए हम फ्रेंड्स इस वीडियो को यहीं पर विराम देते हैं और इसके आगे जो आने वाली वीडियो है तो फ्रेंड्स उसमें भी गिलोय के ऊपर ही बात होगी, क्योंकि फ्रेंड्स गिलोय से होने वाले लाभ बहुत ज़्यादा हैं और उन सभी को एक वीडियो के अंदर कवर करना बहुत मुश्किल होगा। तो फ्रेंड्स तो मेरा लास्ट में यही आपसे कहना है कि फ्रेंड्स अगर आपको मेरी द्वारा दी गई जानकारी चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और फ्रेंड्स अपने ग्रुप में सभी लोगों के पास इस वीडियो को पहुंचाएं ताकि सभी लोग इस वीडियो से होने वाले लाभ और नुस्खों के बारे में जानकारी प्राप्त करके अपने जीवन में बदलाव ला सके। तो फ्रेंड्स तब तक नमस्कार फ्रेंड्स, बाय बाय।